हैly हुआ हैालो फरेंद आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है ऐसिम्डी डायोड के बारे में तो CSम्डी डायोड जो होता है वह कैसे काम करता है और इस के बंबर जो कोडिंग लिखा होता है उस को देखके हम कैसे कइसे कंफर्म करेंगे कि यह जो डायोड है यह कौंसा डायोड है 54 डायोड है यह जैनर डायोड है यह सेमी केनेकटर डायोड है ठीक है यह LED डायोड है तो इसके according जो है हम इसको कैसे confirm करेंगे plus जो है इसके द्वारा SMD डायोड के द्वारा bridge rectifier डायोड हम कैसे बनाएंगे bridge rectifier क्या होता है जो आप देख सकते यहां पर जिसका काम होता है AC supply को DC supply में connect करना इस मैंने already video बना रखा है तो यह जो है bridge rectifier डायोड है तो bridge rectifier SMD डायोड को द्वारा हम कैसे बनाएंगे ठीक है तो आप यहां देख सकते हैं कि यह जो डायोड होता है bridge rectifier डायोड इसमें क्या होता है चार पीन होता है जो एक ही बोडी का अंदर bridge rectifier डायोड बना होता है और इसकी जो value होती है 1N4001 से लेके 7 तक मतलब 1N4001 से लेके 7 1 या 2 या 3 या 4 या 5 या 6 या 7 तक कोई भी आप bridge rectifier डायोड लगाके मतलब यह 4 डायोड लगाके आप AC को DC में connect करा सकते हैं उसके बाद से बात करें जैसे आपको पता है कि bridge rectifier डायोड के लिए इंटरनली चार डायोड लगा होता है जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर AC supply हो जाता है मतलब उसमें only positive रा जाता है तो यहां से जो supply आ रहा है AC जिसमें plus minus है तो diode में हमने बताया था कि anode to cathode always positive out करता है और cathode to anode हमेशा negative out करता है तो यह जो wire से यहां से positive यहां से positive out होगा और cathode to anode जो है negative out हो गया ठीक है मगर यह half cycle हुआ हाप cycle मतलब पूरा complete DC convert नहीं हुआ तो उसलिए फिर दूसरा जो wire है यहां पे यह डायोट पर दिया गया दूसरे और तीसरे डायोट पर सोरी तीसरे और चोथे डायोट पर दिया गया जिसमें anode से cathode positive out हो रहा है और cathode to anode negative यह पूरा full negative हो जा रहा और यह पे यह पोजेटिव दोनों मिलके यहां पे DC pure जो है DC मोल्टे में कनोट हो जा रहा है और यहां पर आगे कम load लगाके use कर सकते हैं जैसे कि आप यहांपे देख सकते हैं सर्कुट में कि यह यह हैं इस ताइब करते हैं तो उसमें क्या होगा एक निगेटी आउट होगा तो उसमें जो है इस टाइब के एक रेक्टी फायर होगा मगर जो अगर हम 4 डायोड में लगाके और bridge rectifier बनाते हैं तो उसके लिए pure DC supply यहां से out होगा तो ऐसे हम convert कर सकते हैं उसके बाद से अगर हम बात करें तो इसके द्वारा हम कैसे convert करेंगे AC को DC में तो इसके जगा पर यह जो 4 डायोड है अब इसमें से कौन सा डायोड लगाए कि इस कोडिंग का मतलब जो है किस कोडिंग को देखके हम कैसे confirm करेंगे कि कौन सा कोडिंग जो है वो rectifier डायोड के लिए यूज होगा तो चलिए हम desktop के screen पर चलते हैं और वहाँ पर हम देखते हैं कि कौन सा डायोड से हम AC को computer के screen पाग है और यहां पाने के बाद हम SMD डाय इस पर लिखा है B2 और जैसे कि इस पर S3 लिखा है M7 लिखा हुआ है तो यहां पर यह अलग लग कोडिंग लिखा हुआ है तो इस कोडिंग को देखके हम confirm कर सकते हैं कि यह जो डायोड है वो एक तरका rectifier डायोड है या जैनर डायोड है या semi-connector डायोड है ठीक है यह हमने साइट बताया था smanuals.com यहां पर भी जाके marking SMD पर क्लिक करेंगे और यहां पर जो भी नंबर लिखा हुआ है जैसे कि अगर बात करें तो यहां पर B2 लिखा हुआ है तो यहां पर क्लिक करेंगे और SMD marking SMD पर क्लिक करके और यहां पर देखिए B2 यहां पर लिखा रही है तो यहां पर देख सकते हैं यह लिखा हुआ है यह पर लिखा हए तू पर क्लिक करके इसका पीदियक वर सकते हैं कि यहाँ ड तो टाइम ले रहा है यहां पर देख सकते हैं बीटू और यहां पर साइड में भी आ गया एक तरका यह जो है आप देख सकते हैं यहां पर जैना डायोड है जैना डायोड यहां पर लिखा हुआ है तो यह एक तरका यह आपको नॉर्मल टाइप का डायोड है जो बड़े हो कि दूसरा रिख दिछो दैयोड है उसक जैसे मु से लिका हुआ है तो इस पूर लीए यासम ineffective कर सकते हैं यहां में ch-load university है यहां पर यहां पर पूज्वर्ट करें तो डायोड यहां पे क्लिक करेंगे तो यह दिखा देगा कि यह जो डायोड है यह किस टाइप का डायोड है तो इसे M7 जो डायोड होता है M1 से लेके M7 तक यह एक तरका rectifier डायोड रता है आप यहाँ भी देख सकते हैं M7 लिखा हुआ है और यह रेक्टिफाय डायोड लिखा हुआ है और इसकी जो वैलू होती है नंबर होता है जो मैंने शुरू में बताया था कि 1 and 4001 से लेके 7 तक यह तरका अगर बड़े बाले डायोड आगर लेते है तो वो डायोड पे भी यही नंबर लिखा होता है 1 and 4001 तो यह बड़ी जो डायोड का जो है वर्क है वही सेम यह डायोड करेगा M7 जो जिसके लिखी है SMD coding लिखिया है तो इस coding को देखके आप confirm कर सकते हैं और इसकी value को आप देखके निकाल सकते हैं और इसके दूर थूर आप bridge rectifier diode बना सकते हैं ठीक है प्लस अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है SMD silicon rectifier diode इसके हम क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इसका एक PDF डाउनलोड हो रहा है और इसके coding हम confirm करेंगे कि जो है यह यह डायोड जो है वो किस टाइप का डायोड है थोड़ा निट का speed slow है और SMD marking पर भी जाके हम यह लिखा है तो वो coding को यहाँ पर search करके आप open कर सकते हैं तो देखिए हमारा यह इसको open करते हैं PDF को और यहाँ पर देख सकते है SMD silicon rectifier diode लिखा है और M1 से लेके M7 के बीच में और M4 M7 यहाँ पर लिखा भी है तो यह जो diode होता यह एक तरह का rectifier diode होता जो AC supply को DC supply में करता है औ और आज कल के जितने भी latest circuit आ रहा है उसके अंदर जो है इस type के diode आ रहा है जो AC को DC supply में कर रहा है और यह जो है आप manually भी बना सकते हैं 4 diode लगा के और यहाँ पर voltage भी सब का दिखा रहा है M1 से लेके M7 तक के जो भी diode है इसकी क्या-क्या voltage है maximum और minimum voltage यहाँ पर आप सब देख सकते हैं जैसे M1, M1 के लिए 50 voltage चाहिए M2 के लिए 100 voltage और M7 के लिए 1000 voltage maximum voltage पर यह काम कर सकता है तो ऐसे कोई भी SMD जो रजी डायोड है उसके उपर जो coding लिखा है उससे confirm कर सकते हैं कि यह जो डायोड है वह कौन किस टाइप का डायोड है प्लस अगर डायोड की बात करें इ यह anode point है ठीक है और यह 4 डायोड लगा के आप bridge rectifier डायोड बना सकते हैं और AC को DC में करा सकते हैं तो डिपैंड करता है कि कौन सा डायोड तो आप जैसे कि इस टाइप के जो डायोड है M1 से M7 तक के बीच में कोई भी डायोड ले सकते हैं या किसी भी डायोड के उपर जो होगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो समझ वाया हो तो वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए और अभी तक अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए ओके थांक्यू